हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में हम रिजनिंग के बहुत ही इंप्वाटेंट टॉपिक फिगर आप कांटिंग की बात करें जो कि आपके आने वाले रेलवे एक्जाम्स या फिर इससी एक्जाम्स कोई भी कोगे अज इस वीडियो में बातकर राए्ल को कंट करने आपके इस तरीके के घ्लिक अईचंव में आज किसे में व्लमा जांगको कहुँ चैनल की इस तरीके कृश्ट्ट है इस ने यह बैस्यिसा सब्स्क्रीक करें नय 마음에 प Locked सबर्भा ऱी ऐ MORE सब्सक्राइब हैं हो जाएगा अगर थोड़ा सा बड़ा फीगर हो तो तब हम उसे कैसे कान्ट करेंगे जैसे कि इन सारे фिक्रस में तो आईए देखते हैं इसके लिए ट्रिक देख लेखते हैं त्रिक देखने के लिए हम सबसे पहले छोटे figure से ही शुरू करेंगे आप से पुछ रहे हैं कि इस figure में कितने triangles होंगे तो आपको इसमें करना क्या है अब सबसे पहले इसके अंदर छोटे छोटे कितने triangles से उसे हम कॉंट कर लेंगे तो 1,2,3,4 अब आपको क्या करना है 4 आपके छोटे छोटे triangles से आप इसे 2 से मल्टिप्लाइ कर दो 4 x 2 is equal to 8 यानि कि इस figure में हमारे 8 triangles होंगे यानि कि option number B आप ऐसे भी इसे कॉंट कर सकते थे 4 और फिर आप इस वाले triangle को ले रहे ते इस तरीके से इस तरीके से आप सारे triangles को लेंगे तो आप इसे copy के कॉंट करोगे आपका 80 triangles आने वाले आप देखते नीचे जैसे कि इस figure में यहां पर आपके दो figure दिख रहे हैं इन दोनों में हमको count करना है बिल्कुल आपको previous questions जैसा ही अंदर भी कितने चोटे-चोटे triangles है उसे हम देख लेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, and 6 तो इसके अंदर कितने triangles हो जाएंगे तो 6 x 2 यानि कि 12 नेक्स्ट इसे तरीके से देखा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 तो 8 x 2 यानि कि 16 अब यहां पर हमारा इस तरीके से बीच से कट किया है अब अगर यह इस तरीके से नहीं कट करके इस तरीके से भी कट करता तो आपके पास 6 ही होते और 6 गुना तो 12 ही आते है अब दिखते है थोड़ा सो और इसके अप जैसे कि 2 स्क्वाइर मिला के दे दिया तो इसमें आपको प्रिवियस ट्रिक फेल हो जाएगे विकॉस यहां पर 2 स्क्वाइर मिला के दिया है तो इस तरीके के कंडिशन आएंगे तब हम क्या करेंगे आप दोनों स 16 तो पहले से ही आगया फिर आपके और भी ट्रेंगल से वह कौन कौन से ट्रेंगल है वह देख लेते हैं हमने नेमिंग कर दी है A B C D E F तो आपको एक ट्रेंगल दिख रहा है कौन सा तो ट्रेंगल B E C तो प्लस ट्रेंगल B E C जो कि हमसे नहीं कौन ठोपाया विकॉस यह तो नो स्कौर्स को मिला के थे और सकेंड ट्रेंगल से हमारे ट्रेंगल A F D तो कुल मिला के हमारे कितने ट्रेंगल हो गए तो 16 हो गए अब नेक्स्ट और भी इससे थोड़ा सा हाई लेवल पर आपके कोश्चन्स पूछेगा तो क्या पूछेगा वह सारे जो आपने ऊपर में 8, 3rd में 8 तो 24 तो हमारे पहले हो गए अब हम नेमिंग करेंगे A, B, C, D, E, F, G, and H अब हमने नेमिंग कर लिया तो अब यहाँ पर देखो आपका एक ट्रेंगल बन जाएगा ट्रेंगल B, H, D, 2nd हमारे ट्रेंगल बन जाएगा ट्रेंगल H, D, F, फिर 3rd बनेगा ट्रेंगल A, C, Z, and 4th बनेगा हमारे क्या तो ट्रेंगल C, G, E, तो आप देखो और इससे ज्याद़ आपके ट्रेंगल नहीं बनने वाले हैं तो हमारे कुल कितने ट्रेंगल हो गए तो 28 यानि की option number C, नेक्स्ट आपका आजका हमारा last question इसके अंदर कितने ट्रेंगल होंगे यहाँ पर आपके दो स्कॉयर को मिलायो और बीच से एक लाइन वी खीच दिया तो इसके अंदर कितने ट्रेंगल आएंगे पहले तो दो स्कॉयर को मिला आता था तो simply हमारे 18 ट्रेंगल आ गए थे ब B, C, D, E, and F अब यहाँ पर आपका एक G आजाएगा एक H आजाएगा अब आप ट्रेंगल देख सकते हो ट्रेंगल हमारे और कॉन-कॉन से बनेंगे तो सबसे पहले तो आपका एक ट्रेंगल बन गया ट्रेंगल A, C, E, and दूसरा बन गया ट्रेंगल A, ट्रेंगल B, F, and D अब इसका नाम यह देखो एक आपका ट्रेंगल बन रहा है F, G, H, यह भी तो यह दोनों स्क्वाइर को मिला के ही बन रहा है जो कि हमसे नहीं कॉन्ट हो रहा था तो एक हमारे ट्रेंगल हो गया F, G, H, and दूसरा इसके जस्ट रिवर्स में ट्रेंगल G, C, H, तो कुल मिला क तो आज के बस इतना ही आपको हमारे यह वीडियो कैसा लगा या आप हमें लाइक कमेडर एंड सेयर करके जरूर बताए साथ ही साथ अगर आपको इसी तरीके के और वी वीडियो चाहिए तो आप सबसे पहले हमारे चैनल के होंपेज पर जाओ वहां पर आपको नीचे में स मिशन करे यह दिन भाय और थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो